सो हलो एबरीबड़ी कैसे हैं आप सब आई यह पच्छे होंगे मैं के पिसंत आप सभी का न्यू वीडियो में स्वागत करता हूं दोस्तों अभी हूं मैं आनंद ब्यार रेलवे इस्टेशन पर सबसे पीछ है रेलवे इस्टेशन उसके बाद में है पिंक लाइन मेट्रो इस्टेशन बिलू लाइन मेट्रो इस्टेशन दोस्तों एंड बस इस्टेंड तो आप लोग को बता दू दोस्तों के जो आनंद ब्यार आई एस बीटी है काफी लंबा चोड़ा दोस्तों यहां पर पबलिक का हब है दोस्तों यहीं से हर जगे पूरे उत्तर भारत म पर आप यह आपर देखो बेड़ बाड कितनी हैं बहुत जाद है बेड़ बाड है बहुत ही जाद है जैसे कहते हैं देखो वह पेड़ के पीछे दिखाई दे रहा होगा और इधर देखो यह बिलू कलर में लिखा हुआ है यह देख सकते हो आनंद ब्यार टर्मिनल यह दोस् और यह सारे आटो और टैक्सिस यहां पर यह निकलने के लिए है दोस्तों कि वहां पर वस उतारते जाओ चलते चले जाओ क्योंकि यहां खड़े होने का कोई साधन नहीं है दोस्तों बस यह जो थ्री वीलर है वस उनके लिए है कड़ा होने के लिए ताकि तो नहीं है देखो यहां पर यह कैफी बिना रख्वा है और यह दोस्तों देखो यह विल्डिंग आचल रहा है यह बतो लिकलने के लिए कि ऐसा है कुछ देख सकते हैं कि देखो यह बिल्डिंग है दोस्ते है यह आराइट की है जो टैली मेरा टाराइट चलाई जाएगी उसकी यह बिल्डिंग है पूरी दोस्तों क्योंकि अंडर ग्रांड इस्टेशन है और उपर देखो यह बना रखा फुटोबर ब्रेज तो आगे से रस्ता है तो चलते हैं देखो कुछ ऐसा है यह आनंद व्यार आई एस वीटी टर्मिनल और यह बीच में नाला आ जाता है तो जाम देखो यहां पर कितना है क्योंकि यहां पर ISBT है दोस्तों यहां कि यहां बत्फिस्टेंड भी है दोस्तों कितनी जाद है बेड़ भाड़ है देखो आप सभी क्योंकि यहां पर बत्फिस्टेंड है इसी वजह से यह बसे आ रही है यहां यहां पर तबार यहां भीक कि ऐसे इख सकते यो आप सभी और आगे बढ़ते हैं फिर आप लोग को बिखाते हैं चलके कर दे diabetes बहुत जाद कारफारτοी और यहां कितने जाहते हैं और काफी दिनों के बाद में आप पर अप डेट देखने के लिए मिलेगा दोस्तों ऐसी ही जानकारी देखने के लिए के पिसंत को लाइक से एर कमेंट करो जाद है जाद है चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आप लोग ने तो कर ले ना नीचे है रेड कलर का बेटन उसे प्रेस कर देना तुरंद बैल आइकन बचा देना चैनल सब्स देख सकते हो कि किस तरीके से यहां पर जाम का सामना करना पड़ता है देखो आप सभी करिए दोस्तो यह है डेली मेरे टारालटेस कोरीडोर की दोस्तो यह वाली देखो उत्तर परदेश का मैंट वो क्या नामे स्टेशन अलग है दोस्तो वो इस साइड में है लेफ्ट हैंड पे देखो यह बिल्डिंग है आरालटेस की जमक्री होगी अभी इस पर फुटोबर बिरिज भी बनाया जाएगा नया जो की नहीं बनाया भी इससे कनेक्ट कर दिया जाएगा और देखो यहां पर बाहिताब के बीड़ भाड देखो कितनी है देखो कितनी जादे बीड़ भाड है दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह है आनंद ब्यार आई एस बीटी जो कि डेली के अंदर आता है दोस्तों वह सबसे जादा बहां नयास है उत्तर परदेश में जाते हैं देखो आप सभी कितना ही बाहित सब बिजी यहां का यह आ इस्टेशन है ब्लू लाइन पिंक लाइन मेट्रों के दोस्तों तीतरा इस्टेशन हो गया दोस्तों आप आराल टीएस का और चोथा आप लोगों को बताओ कि रेलवे है यह पांच बाइस पर बस स्टेंड है तो देख लो कितनी बाहित सब यहां पर आतो आप लोग लगा सकते हो कि एक तरीके सा यह बाइसाब हब है हम गाडियां को पैसेंजर का हब है यहां पर चलते हैं आगे दिखाते हैं चलके आप सभी को गाजीपूर कड़कर डूमा एने 24 यह सीधा चला जाएगा दोस्तों इधर यह गाजीपूर के लिए चला जाता है मेरे लेफ्ट हैंड पर और यह गाजीपूर के लिए यहीं से जाता है दोस्तों यह तो जा रही है पिंक लाइन दोस्तों यह पिंक लाइन है और जिस मेट के लिए चला जाता है इदर तो हम यहां से आएंगे यूटन लेकर यहां नीचे से यूटन लेंगे दोस्तों और नूचे से यूटन लेंगे तो यह कड़कर डूमा के लिए भी चला जाता है तो आप सभी अगर कंफ्यूजन होता है तो आप लोग देख लेना दोस्तों देखो गाजीपुर गाउं यह बिल्कुल एनज 24 को क्रोस करने के बाद में है अब यहां से हमें यूटन ले लेते हैं दोस्तों और यूटन लेने के बाद में फिर आप सभी को एक्स्प्लेंड करते हैं अच्छे से आनन्द भ्यार आईस बीटी को क्योंकि काफी दिनों के बाद में आप सभी को अपडेट देखने के लिए मिलेगा के पिसंत के चैनल पर देखो जितनी बसित हैना दोस्तों यह इलेक्ट्रिक हैं और यह डेली में ही चलती हैं तरफ अबस्ट्रिक बसमत्र हैं आईस्ट्रिक शचरिक ठाद हैं तरफ चाल कि बस्तों है भ्यार सुष क्योंके हैं जदेखने बस्तों किस्ट्रिक थवड़कर वेलेग रघए झाल झाल दोस्तों यहां से चलते हैं अंदर देखो यह बॉड़ लगा हुआ है आननेडवीआर रेलवे टरमिनल तुद देख सकते हैं यहां पर इसी तरीके से यह यह जाम रहता है वोटो बगैरा यही पर खड़े रहते हैं देखो यह आ चुका आनंद व्यार रेलवे टर्मिनल परवेश अब आप लोग देखो द्यान से देखो अब यह तो है बासिस्टेंड दोस्तों स्टार्टिंग में यह मेरे राइट फिस है ना यह सारी बासिस्टेंड के अंदर ही जा रहे हैं रत कि पहले रास्ता उदर तो बस इस्टन्ड ये देख सकते हो और इसके पीछे हैं दोस्तों पिंक लाइन और उसके पीछे हैं दोस्तों बिलू लाइन जो की एक दूसरे से कनेक्ट हैं और बगन में ही बनाई जा रही है और पीछे आप लोगो बता दू कि ये है रेलवे टर्मिनल तो चलते हैं देखकर आजाना दोस्तो देखो यहां से हमें होना है क्या राइट में अगर हमें टर्मिनल के लिए जाना है दोस्तो रेल्वे रेल्वे ट्रैक पे है यह देख सकते हूं यह आनत्यार रेल्वे टर्मिनल राइट में दे रखा है तो चलते हैं अब आप लोग देखो दोस्तों कि यह मेरे राइट हैंड वाला तो देखो बसे स्टेंड है और मेरे लेफ्ट हैंड वाला दोस्तों रेलवे स्टेशन है आनन्द व्यार का और उपर दोस्तों बुलू लाइन और पिंक लाइन Metro गुजर रही है उपर और Underground दोस्तो RITS की Line RITS दोड़ेगी तो इसमें 4-5 दोस्तो Hub हैं इसके देखो यह है दोस्तो Pink Line का यह वाला Pink Line Metro Station है यह Pink Line का Metro Station है दोस्तो और यह है Blue Line का देख सकते हैं और यह Foot Over Bridge है दोस्तो जो की जाता है Railway के अंदर देखो यहां से यह Railway Terminal पर आने के लिए है देखो कुली भी बैटे हुए यहां पर यह है कुछ न जा रहे देखो आप सभी यह अनंद विहा Railway Terminal और यहां पर बेड़ बार तो रहती है आप लोगों को जैसा की पता है दोस्तो अब यहां से निकल के चलेंगे दोस्तो साहिवाबाद के लिए और दिखाएंगे चल के आप सभी को देखो यह RRTS की बिल्डिंग है दोस्तो यह सारे RRTS का काम चला है डैली मेरट RRTS कोरिडोर जो बनाया जा रहा है उसी की यह बिल्डिंग है दोस्तो तो आप लोगों ने देखा कैसा लगा जाम जूम तो रहता है यह बहुत चाहत है क्या ही कर सकते हैं जासे दिलसाद गार्दन जा सकते हो बिल्कु सीधे सीधे इधर हम आभी गई थे दोस्तो यह दोस्तो राइस्ट हैंड वाला तो यह दिलसाद गार्न के लिए चला जा रहा है देखो ये जा रही है बंदे भारत दोस्तों निकल गई अब ये रेलवे के हैं सारे ट्रेक दोस्तों ये नीचे तो यहाँ पर जितनी पट्रियां है ये रेलवे लाइन की है देखो दोस्तों अब यहाँ से चलेंगे हम कहां के लिए साहिब अबाद के लिए दिखाते हैं आप सबी को क्या कि यार बस भी तो बहुत जाद हैं बहुत जाद है यहाँ पर सिलोडाउन रहता है क्या ही बता है आप सबी को देख लो आप लो अपनी आखों से अब यह आगए हम दोस्तों उत्तर परदेश के यह बहां देखने के लिए मिलेंगे आप सबी को यह पर उत्तर परदेश का दोस्तों क्या है बसे स्टेंड है जो पूरे उत्तर पर्देश में यहां से ही सारी बसे जाती है दोस्तो जहां भी आप सबी को जाना है उत्तर पर्देश में यह बस्य स्टेंड है दोस्तों देख सकते हो यह है पैसिफिक मौल और इसके भगल में है दोस्तों यह बस्य स्टेंड जो कि उत्तर परदेश का है कौसांबी कौसांबी में पढ़ता है देखो ये Pacific Mall है और ये दोस्तो Best Fistland है और यहाँ पर आप लोग बेड़ भाड देखी सकते हो किस कदर यहाँ पर बेड़ भाड है दोस्तो आप लोग देखो किस तरीके से यहाँ पर बेड़ है देख लो आप रहे बेड़ बोलो आप सबी कितनी ज्यादा बेड़ है आज मैंने आप सबी को पूरा आनंद पिहार आप लोग को explain करके दिखाया है दोस्तो बोड़ पर पढ़ सकते हो जब कर बस इस कहां कहां से आते है